वेल सो गुद मानिंग गुद आफ्टनाउन गुद इनिंग तो अल आफ यू कैसे दोस्तों आप सभी लोग आए होप आप बहुत अच्छे होगे चली हमारा GST चैप्टर वाई चार्ट रिविजन मिशन सम्भा में आपका स्वागत है तो दोस्तों अभी हम स्टार्ट करेंगे रिविजन आज टॉपिक होगा टाक्स इन्वाइस और टाक्स इन्वाइस ये चाप्टर में जहां तक दिखा जाए तो सारी प्रोविजन हम अच्छे से रिवाइस करेंगे ये कह दू कि ये अगर यहां पर अग्रिगेट टर्न और फाइव करोड़ कर दिया होगा तो आपको करन्ट इयर में इन्वाइस जो है कमपसरी होताएगा तो पहले जो था ओके देड़ साल पहले बीस करोड था फिर दस करोड हुआ और अभी आपके एग्जाम को फाइव करोड़ अप्लिक करेंगे पहले तो यह बता दू कि जो स्टूरेंट फर्स टाइम ही अगर मिशन संभव का टैक्स इन्वाइस का रिविजन देख रहे होगे तो यस मैं उन सभी को कहूगा कि मिशन संभव की प्लेलिस ऐस वल एस क्वेशनेर की प्लेलिस और आपके अमेंटमेंट की प्लेलि कर दिया जाएगा जो अपडेटेड चार्ट्स आपको उसमें दिये जाएगे तो चलिए दोस्तों यहां पर हाँ यहां हम टैक्स इन्वाइस की रिविजन में जो यहां मेरी एग्जिस्टिंग रिकॉर्डिंग है तो एग्जिस्टिंग रिकॉर्डिंग में आपको जो है करेंगे जिसमें मेजर दो ही चेंज है कि यहाँ इन्वाइस की जो लिमीट है पांच क्रोड कर दिया और अचेंज कोड जो है डाइनमिक क्यू आर कोड का जो चार्ट रहेगा उसमें आपको पांच क्रोड करना है बाकी पूरा रिविजन सेम रहेगा तो चलिए दोस्तों स्टार्ट करते हैं हमारा चाप्टर वाइज चार्ट रिविजन और टाक्स इन्वाइस आर यू रेडी येस और नो चलिए यहां पर द्यान से सुनना हर बात केरिफली सुनना और मैं आपको इतना गैरेंटी देता हो कि टैक्स इन्वाइस में अगर आपको नोट्स पढ़ने में दिक्कत जाती होगी लेंदी लगती होगी तो बस ये चार्ट अभी जो मैं पढ़ा रहा हूँ उसके हिसाब से अच्छे से वही रिदम में वही सिक्वेंस में वही क्रोनलोजिकल ओडर में आप ये चार्ट पढ़ लेना साथ-साथ में इसका क्वेश्चनेर खतम कर देना ओके तो बस बहुत और क्या है ओके ना आजाते हैं यहां पर इन्वाइस तो इन्वाइस कैसे देना च देखी थी ऑके पर दोनों के लिए इन्वाइस तो देखो गूर्स में अब मैं पहले तो मैं यहां यह कर देता हूँ कि इन्वाइस की चार सिच्वेशन गौर्मेंट ने दी है गौर्मेंट कहती है कि हमने बिजनेस को एनलाइस किया है और बिजनेस को एनलाइस करने के बा continuous supply of goods होगा या continuous supply of services होगा तो वो situation में invoice देने का तरीका थोड़ा अलग होगा अगर अगर आपका service in between ही बंद हो गया होगा तो वो case में आओके यहाँ पे अलग होगा तो चलिए सबसे पहले invoice के case में आपके दिमाग में चार situations आजानी चीए normal continuous और यहाँ पे sale on uproll or return basis और cessation of supply of services चलिए normal case में देख लेते हैं normal case में government क्या कहती है अगर कोई supplier of goods है क्योंकि यह आपको classification करना बहुत जरूरी होता है कि वो goods है यह service है और इसके लिए आपको schedule 2 और section 8 composite और mix supply है ओके यहाँ हम जरूरी देखेंगे तो अब यहाँ जो है normal case में वो क्या कहते है normal case में यहाँ पे यह कहते है कि issue of invoice on or before okay देखेंगा अगर normal case और goods है goods में दो टाइप के supply होते है एक goods में movement है और एक goods में movement नहीं है goods में movement मतलब क्या मतलब क्या कि मैं आपको goods deliver कर रहा हूँ either supplier move कर रहा है या recipient लेके जा रहा है अगर goods के movement goods में movement है तो on or before okay on or before the time of removal okay on or before at the time of removal for supply एक word add कर देना for supply okay मतलब आपने tax invoice कब देना चीए तो जब आप remove कर रहे हो for supply धान रखना जब आप remove कर रहे हो for supply तब तक invoice देना चीए उसके पहले भी दे सकते हो पर for supply मतलब क्या मतलब अगर आप stock transfer stock transfer कर रहे हो समयलो आपकी branch को बेज रहे हो आपकी branch same state में है okay और stock transfer कर रहे हो आपको यह पता होगा कि अगर आपकी branch same state में है और single registration में है तो वो case में tax invoice देने के जरुवत नहीं है वहाँ stock transfer चालान रूल 55 चालान बनता है तो वो क्या कह रहे है कि अगर आप remove कर रहे हो removal for supply होगा supply मतलब sale transfer barter action lease rental disposal होगा यह वर्ट मत भूलना removal for supply होगा उस वक्त आपको tax invoice देना पड़ेगा या उसके पहले भी आप दे सकते हो उसके बाद में in other case okay अब in other case मतलब की goods में moment नहीं है okay दहां से सुनिएगा goods के moment नहीं है मतलब as such बेचा जा रहा है मैंने class में benches का example दिया था कि बही मैंने hall जो है hall में benches पड़े थे और बाकी सब equipment थे तो कोई दूसरा classes वाला आया मैंने as such उसको दे दिया या कोई भी machine है जो movable है पर fix है एक जगा और as such दूसरे को बेज दिया तो as such जिसमे moment नहीं है पर वो goods है movable है पर हमने as such बेज दिया तो वो case में जब आप delivery देविए या made available करवाओगे उस वक्त आपको यहां पर supply यहां tax invoice देना पड़ेगा उसके बाद में government ने एक छोटी सी amendment की और government ने एक power अपने पास रखी last time ही amendment हुई थी और यह amendment क्या government कुछ category specify कर सकती है in respect of supplies of goods or service specify category of services or supplies in respect of which tax invoice shall be issued within such time and in such manner as prescribed मतलब government ने यह जो है कि government यह कहते है कि भाई government कुछ services या supply notify कर सकती है जिसमें invoice कब देना चाहिए यह government बताएगी subject to such condition and condition mentioned therein specify the category in respect of any other document deemed to be tax invoice and tax invoice may not be issued हाँ तो government ने तीन power अभी तक इसका notification नहीं आया है लेकिन government ने तीन power अपने पास रखी yes कि भाई normally तो supply जो है वो goods का यहाँ पे जब movement होगी और नहीं होगी लेकिन government ने यह तीन powers अपने पास क्या रखी कि अगर कोई ऐसा नया ही supply है अजीबो गरीब supply हमारे सामने आ गया और यह जो अजीबो गरीब supply हमारे सामने आ गया और हमें समझ में आया कि मूँ जब goods मूँ होगा तब invoice देना पॉसिबल नहीं है तो उसका time हम अलग तरीके से बता सकते हैं by notification लेकिन अभी उसका notification नहीं है तो ऐसे तरह से कोई other document होगे तो वह other document को हम invoice कह देंगे या फिर हम कह देंगे कि चलो यह case में tax invoice देने की जरूरत नहीं है तो यह government ने power रखा है लेकिन अभी तक कोई notification नहीं दिया है यह तो supply of goods के case में हो what do you mean by supply of service service होगा तो आपने invoice कब देना चाहिए service होगा तो आपने invoice जो है और कि बहुत ही standard format है और कि normally 30 days from the completion of service याने honor before और कि honor before मतलब पहले तो आप दे ही सकते हो याने अगर आप आज service provide कर रहे हो तो आप पहले भी दे सकते हो जाता है goods के case में service में आपको नहीं service आपको 30 दिन मिलते हैंने completion पे नहीं 30 दिन भी extra मिलते हैं तब तक आप invoice कभी भी दे सकते हो उसके बाद में यहां पे लेकिन banking financial institution NBFC और insurance company होगी तो वो case में 45 days का time दिया गया है I repeat वो case में 45 days का time दिया गया है कि इसके उपर MCQ question पूछ ले क्या अगर insurance company होगी bank होगी FI होगा NBFC होगा telecom sector add किया है या other notified person where service is provided to distinct person and a DDP मतलब क्या कि अगर insurance company bank या financial institution और एक्सेटरा अपने ही branch को service देती है जो separately registered है तो वो case में हर transaction पर 30 दिन में invoice देना possible नहीं है क्योंकि banks में एकमेक के branch में बहुत सारे transactions होते एक्जामपल की तर रुपए SBI branch from Pune और SBI branch from Surat तो अब SBI SBI दुनिया भर के transaction पूरे इंडिया में करती है branch to branch between DDP तो वो case में हर transaction पर invoice देना मतलब यह तो मर जाएगे बिचारे क्योंकि SBI की तो 1000 से जादा branch से पूरे इंडिया में तो यह तो मर जाएगे बिचारे तो ऐसे case में इनको invoice कब देना है okay when supplier record in the books of account और last day top quarter which is later मतलब क्या मतलब यहाँ transaction पे invoice ना देते हुए अगर in branch transaction होगा तो वो case में जिस दिन books में entry करेंगे उस दिन अगर books में entry करेंगे उस दिन पर quarter end में और quarter end में सब settle कर देना पड़ेगा which is okay sorry which is later which is earlier मतलब क्या generally एक example की तोर पे यहाँ पे इंटर branch transaction banking है insurance है यह quarterly settle करते है मतलब समय लोग के पूने SBI ने सुरत SBI को service दिया तो ऐसे case में जितने भी transaction पूने SBI to सुरत SBI होता है तो वो case में यह सारे transaction जो है okay वो यह quarter के end में settle करते है तो फिर ऐसे case में transaction wise within 30 days invoice देने की जरूरत नहीं है जो quarter के end में जिस दिन settle होगा okay उस दिन पूरा invoice एक साथ बना लिया तो भी चलेगा लेकिन अगर quarter के end में settle होने के पहले अगर book entry कर दिया जाए याने book entry पहले कर दी तो फिर book entry पे जाएगा whichever is earlier तो यह जो clause है C clause है याद रखना क्योंकि यह कुछ sector को okay government ने यहाँ पे specially DDP transaction होगे तो वो sector के लिए इन्होंने quarter end या उसके पहले book entry okay whichever is earlier तो वहाँ से लिया जाएगा चली very good okay चलो फटाफट attendance लगाओ यह गलत बात है आगे आप अगर यह revision कर रहे हो और यहाँ पर आप यह देख रहे हो तो फटाफट मुझे attendance सब की दिखनी चाहिए attendance सब की दिखनी चाहिए ठीक है okay चली उसके बाद में continuous supply of goods और continuous supply of service फटाफट मैं दो मीट बाद देखूगा सब की attendance दिखनी चाहिए मैं रखो okay जो भी देख रहे continuous supply of goods और continuous supply of service इसकी definition मैंने चार्ट में नहीं लिये शायद वो definition आपने okay sticky note से attach कर देना definition जो book में से लिख के मैं आभी आपको explain कर देता हूँ पर definition जो है okay आपने attach कर देना continuous supply of goods और नहीं क्या continuous supply of goods मैं continuous or recurrent basis पे supply किया जा रहा है okay जहां recipient periodically payment कर रहा है जहां पहला point continuous और recurrent basis पे supply किया जा रहा है okay supply वो electricity हो या कोई liquid हो okay दूसरा electricity gas और लिक्विड कुछ भी हो दूस तिसरा वो जिसमें periodical payment सामने वाला करने वाला है okay यह अगर supply होगा और और इनी notified supply of the government उसे continuous supply बुला जाएगा simple word में जो goods का supply जैसे gas का supply है उसके बाद में मैंने दूद वाले का example दिया था कि दूद वाला आपको supply कर रहा है continuous basis पे कर रहा है उसके बाद में यहां पर कोई liquid product है वो supply कर रहा है तो जो भी यहां पर चलो फड़ा फाट और के जो भी connected है और के मज़ा आएगा आपको region में अपनी यस लाइक करके attendance लगा लाइक करके attendance लगा तो continuous supply of goods होगा और के तो यह situation में यहां पर invoice देने का तरीका अलग होगा तो continuous supply of goods मतलब जो continuous or recurrent basis पर supply किया जा रहा है इट में भी electricity इट में भी ओके यहां पर through pipeline हो ओके through pipeline हो conductor और whatever the area ओके वो मोड आप यूज करें और इसमें important क्या है important recipient periodically payment कर रहा है यह इनी notified goods by service हां यहां पर तीन मैने का criteria नहीं है अगर continuous supply of service होगी तो वहां तीन मैने का criteria अगर आपका contract तीन मैने से ज़्यादा होगा तो ही continuous supply of service कहा जाएगा goods case में ऐसा नहीं goods के case में पांच दिन होगा दस दिन होगा बिज दिन होगा तो भी वह continuous supply of goods कहा जाएगा ओके यह ना बात तो ऐसे situation में के continuous supply of goods होगा तो invoice क्या होगा अब government यह मानती है कि अगर continuous supply of goods होगा तो removal पे invoice देना possible नहीं है क्योंकि जैसे gas gas की pipeline है ऑके gas जा रहा है कैसे remove decide करें और यह रिमूल हुआ अभी invoice दो आरे वह तो situation में के continuous supply of services में अगर आप successive statement या successive payment आप जैसे दूद वाला दूद वाला monthly जो है आपको statement बना के देता है और के यह यहाँ पे newspaper वाला यह फिर gas का आपका monthly statement आता है तो जिस दिन successive statement बन रहा है यह फिर successive payment एक साथ payment आ रहा है whichever is earlier whichever is earlier ओके तो यहाँ पे on और before ओके आप invoice दे सकते हो समझ लो आपका ओके यहाँ पे दूद वाला अगले मेने के past तारीक तक आपको statement बना के देता है तो वह past तारीक या उसके पहले कभी भी tax invoice दे सकता है क्या रखना supply of goods के case में successive statement और successive payment whichever is earlier लिखना हो तो लिख दो whichever is earlier ओके तब आप tax invoice दोगे लेकिन service में क्या है service में continuous supply of service तभी बोला जाएगी अगर वो continuous और recurrent basis पे दिया under contract दिया और period 3 months से जादा है और periodical payment है और any service notified by the government definition लिख लेना बेटा और के आपको काम आएगी यहां टिकी notes लगा के बाद में चार्ट में अगर प्रिंट आउट लिया होगा तो तो ऐसे situation में वो case में यहां continuous supply of service कहीं जाएगी नव अब यहां पे next हम देखें तो continuous supply of service में इन्होंने invoice देने के तीन criteria रखें come on यार continuous supply of service के invoice देने के तीन criteria रखें पहला okay due date of payment ascertainable in a contract okay due date of payment ascertainable मतलब यह क्या है यह यहां पर ऐसा है कि समझ लो मेरा renting agreement हुआ और rent agreement मेरा यहां पर okay 11 मेने का हुआ है 11 मेने का rent agreement मतलब period जो है तीन मेने से ज़्यादा है अगर पिरेड तीन मेने से ज़्यादा है तो वो case में continuous supply of service बुला जाएगा अब अब वो continuous supply of service बुला जाएगा तो वो situation में मैंने contract में clear लिखा हुआ है कि हर मेने के 10 तारीक के अंदर मेरा tenant मेरा recipient payment करेगा तो यह payment जो है वो recipient है अगर आपको लिखना है तो देना की date of payment by recipient और वो due date fix है मैंने अपने contract में due date fix की हुई है कि मेरा tenant जो है वो 10 तारीक के अंदर मुझे pay करेगा तो ऐसे situation में as a landlord मुझे कब तक invoice देना पड़ेगा तो ऐसे case में दोस्तो ऐस a landlord मुझे invoice देना पड़ेगा और वो invoice देना पड़ेगा दस तरीक है उसके पहले on or before और के 10 जो due date fix की है तो such due date के पहले आपको वो invoice देना पड़ेगा जैसे annual maintenance contract और annual maintenance contract साल भर का लिया हुआ है और आपने जो है यहां due date fix की हुई है तो वो due date जब जब भी आएगी और के वो to that extent जितना भी मैं service देता हूँ या जितना भी मैं rent लेता हूँ वो case में यहां पे उतने amount तक का invoice आपको due date के पहले issue कर देना पड़ेगा अगर due date ascertainable होगी अगर due date ascertainable नहीं होगी जैसे example की तोर पे मैं कोई class ले रहा और class 6 मैंने का है और 6 मैंने class कर ले रहा है और student मेरे पास आया और उसने कहा की sir okay मैं payment कैसे करूँ मैंने खुद होकी कहा तीन installment होगी okay मैंने okay periodical payment में ले रहा हूँ as per the terms of contract जिसमें मैं अपने invoice पे लिखूगा कि आप तीन installment में pay करोगे लेकिन installment की date fix नहीं किया मतलब okay कभी-कभी ऐसा भी हो सकता है कि मैं installment की date fix कर रहा हूँ कि देखो अभी आपको आज देना है फिर दो मैंने बाद देना है और date लिख कर दे दिया मैंने कि आपको यहाँ पे इस date को देना है लेकिन यह case में मैंने installment की date नहीं दिया मैंने का कि देखो portion wise लोगा okay पर due date क्या होगी मुझे नहीं पता तो अब due date नहीं पर छे मैंने के अंदर तीन installment लेना है तो ऐसे situation में due date ascertainable नहीं होगी I repeat due date अगर ascertainable नहीं होगी तो date of payment received याने okay जब-जब भी student मुझे payment लाके देगा उस दिन या उसके पहले मैं कभी भी tax invoice दे सकता हो okay date of payment या date of payment equals to date of payment by recipient okay यह लिख देना date of payment मतलब date of payment by recipient यह आप लिख सकते हो okay यहाँ पे next event fix in a contract event fix in a contract मतलब क्या कि मतलब यहाँ पे बहुस सी बार जब continuous supply service होता है तो payment event wise होता है अब event wise कैसे होता है जैसे ले लो construction service okay मैं construction service दे रहाँ आपको पूरा building बान के दे रहाँ अब building बान के दे रहाँ इसमें due date fix नहीं है पर मैंने event fix किये event fix किये मतलब क्या प्लींद पे इतना लोगा फर्स फ्लोर पे इतना लोगा second floor पे इतना लोगा third floor पे जैसा जैसा मैं completion करूगा उतना पैसा लोगा तो प्लींद पे मैं 30% लोगा first floor पे और 10% लोगा second floor पे और 10% लोगा तो अगर कोई continuous supply of service दे रहा है जैसा architecture service construction service और उसमें event fix किये हो है I repeat उसमें क्या event fix किये हो है तो जिस दिन वो event complete हुआ जैसे प्लींद complete हुई और प्लींद पे मैंने कितना माँगा है 30% तो मुझे 30% का invoice और के last day of completion of event एने जिस दिन प्लींद complete होगी उस दिन या उसके पहले मुझे वो invoice issue करना पड़ेगा दोस्तो एक्जाम के इस आप से very very important इसके उपर case study आ सकती है और इस related questions अच्छे से पढ़के जाना है इस बार आपके examen मैं इसके उपर case study expect कर रहा हूँ तो इस तरह से तीन event मैंने यहाँ पे दिये समझा होगा तो कहिए yes yes okay mz mz मज़ा आ गया okay यह speed से हमारा चलेगा तो आपका response मुझे समझेगा और दोस्तों यहाँ पे जितने भी student connected है okay फटा फट अपनी attendance लगा ऐसे मत करो और अभी समझा होगा तो like करो फटा फट okay और mz mz type करो very good मज़ा आ गया okay उसके बाद में यहाँ पे next हम बात करेंगे good sent on return और approval basis good sent on return और approval basis मतलब क्या okay जैसा आप sale हो रहे है sale हो रहे है तो example की तोर पे मैंने बहुत basic और day to day life का example अपने class में भी लिया था और मैं अभी भी लिया रहा हूँ शायद आपने नहीं देखा होगा लेकिन अभी किसी ने बच्पन में जरूर देखा होगा कि यहाँ पे okay sale on अपरोल और return basis में क्या होता है sale on अपरोल और return basis में यहाँ पे जहां तक देखा जाए तो एक example मैंने यह लिया था जब मैं पढ़ाता था कि एक साड़ी वाला आज भी हमारे घर पे आता है और कि मेरा native place जो महराष्टर में अमरौत ही है तो यहाँ पे आज भी मेरे घर पे आता है और कि वो पूरे अपने रिक्षा में आता है रिक्षा मतलब आटो रिक्षा में आता है बीस साल से आ रहा है हमारे घर में और वो सब साड़ी लेके आ रहा है और कि यानि ऐसे सारी इसके गठे बान के आता था फिर वो जो है घर में बैठ जाता था घर की सारी लेडीज एरे मेरी ममी भाबी वगरे सब बुआ वगरे सब बैठ जाती थी उसके पास वो सब को साड़िया बता रहा है जैसे आपने अमीर घराने में जुएलर्स वाले को देखा होगा ऐसी मुवी में देखा होगा कि जुएलर्स आगया घर पे बता रहा है तो वो क्या है कि वो जब अपने वेराउंस से इवेंट को ध्यान रखना है अपने वेराउंस से गुट्स को रीमू करता था और गुट्स को रीमू करके घर पे आता था और घर पे आकर वो सबको सारिया बता रहा है अब वो सारिया बता रहा है तो वो बावी जी ये रख लो आप ये अच्छे लगी कि वो अच्छे लगेगी अब मैं मेरे आज भी दो मेने पहले की बात है जब मैं अपने घर पे गया तो मेरे वाइफ को भाबी जी अच्छे लगेंगे भाइया को तु मेने बचपन से देखा है रहा तक है भाइया मना नहीं करेंगे तो अब वह क्या हो ़ो रखो आप देखो ने तो मैं लेखे जाओगा आप रखो तो देखो तो और एक दो 10 सारी जमा हो गई बाबी जी के पा वो साड़ी वाला इन्वाइस कब बनाएगा तो वो साड़ी वाला इन्वाइस कब बनाएगा ओके यहाँ पर द्यान सुनना वो साड़ी वाला इन्वाइस कब बनाएगा तो अब यहाँ यहाँ पर सारी कब मत देखो नालाय को वो देखो कि वो इवेंट किया वो case में उस दिन वो invoice बनाएगा आप के लिखो के before or at the time of supply, fructified और approved by recipient, अगर 6 मैने के अंदर approval नहीं मिला, अगर सुनो, 6 मैने के अंदर approval नहीं मिला, from the date of removal, तो जिस दिन 6 मन कम्प्लेट हो जाएगे उस दिन, which और is earlier, अगर 6 मैने के अंदर approval मिल गया, तो जिस दिन approval मिला, उस दिन या उसके पहले invoice बना सकते है, या 6 मैने के अंदर approval नहीं मिला, from removal, तो जिस दिन 6 मन कम्प्लेट होगे, उस दिन वो invoice बनाएगा, लेकिन यह जो criteria only goods के case में applicable है, यह service के case में applicable, नहीं है, only goods के case में applicable होगा, उसके बाद में बिटा, यहाँ पे decision of supply of services, decision मतलब क्या, कभी कभी क्या होता है कि, specially service contract, service contract in between बंद हो जाते है, जैसे मैं अभी मेरे example लेता हूँ, एक interior decorator था, और मैंने अपने office के लिए उसको लगाया, हमारा contract समझे, एक लाग रुपे का decide हुआ, लेकिन उसने कुछ activity के बाद देखा कि, यार वो सही डंग से नहीं कर रहा है, उसके कुछ 20% activity हो गही थी, और 20% activity होने के बाद देखा कि, वो सही डंग से नहीं कर रहा है, मैंने का नहीं तू नहीं मत कर, अब contract तो एक यहाँ पर एक लाग रुपे का हो गया था पूरा, लेकिन मैंने 20% service पर 23, okay, seize कर दिया, मैंने का नहीं, okay, आप तुझे नहीं करना है, अब आप वो इंटेर डेकोरेटर को देखो, वो इंटेर डेकोरेटर जो है, यहाँ पर, जहाँ तक देखा जाए, उसने 20% का service complete कर दिया था, तो law क्या कहता है, law यह कहता है कि अगर किसी भी service provider की service, जो in between seize हो जाए, तो to that extent, यहने जितना उसने service दिया, कितना उसने service दिया, 20% जो दिया है, अगर उसने 20% service दिया है, तो 20% service तक का उसको invoice देना पड़ेगा, at the time when service is seize, यहने जिस दिन seize कर दिया, उसी दिन invoice देना पड़ेगा, और वो invoice to the extent, और कि आप supply made, और कि जितना supply किया, उतने supply तक invoice देना पड़ेगा, तो चलिए दोस्तों, यह हमने अलग-अलग situations देखी, कि जहाँ invoice कैसे issue किया जा सकता, और सारी situations मैंने इसमें cover कर ली, आपके लिए एक home work, sticky notes पे continuous supply of service, और continuous supply of goods के, यहाँ पे definition लिख लेना, और यहाँ attach कर देना, करोगे na home work, बोलिए yes sir, ओके चलिए, अब यहाँ पे content of invoice and voucher, मैं यह आपको कहूँ क्या, content of invoice and voucher एक बार पढ़ लेना, मतलब क्या आपके invoice में क्या होना चाहिए, मैं सब के नहीं दे रहा हूँ, पर यह जरूर देख लेना, कि भई name, address और GSTN supplier का होना चाहिए, HSN, उसके बाद में consecutive serial number series, invoice number होने चाहिए, date of issue होना चाहिए, name and address और GSTN of recipient, अगर recipient registered है, B2B transaction है, तो उसका भी GSTN चाहिए, other details of unregistered recipient, मतलब unregistered होगा, तो at least उसकी भी details होनी चाहिए, और यहाँ पे, अगर amount 50,000 से ज़्यादा है, यह मैं मेरे तरफ से बोल रहा हूँ, amount 50,000 से ज़्यादा है, तो उसका address भी और place of supply भी होना चाहिए, HSN code, description of goods, quantity of goods, total value, taxable value, GST tax rate अलग से mention होना चाहिए, amount of tax, place of supply भी होना चाहिए, address of delivery, अगर river charge होगा, तो वहाँ पे एक option होना चाहिए, river charge होगा, तो river charge पे tick का option होना चाहिए, कि भाई इसका tax recipient देगा, और कि digital signature अगर required होगी, तो वह nature of document, quick QR code, QR code भी यहाँ पे, especially invoice के case में, QR code compulsory है, और अगर आपका 500 करोड से ज़्यादा turn और होगा, तो वह situation में, unregistered को supply किया, तो QR code यहाँ पे जरूरी है, उसके बारे में आगे पढ़ेंगे, next, very very important, इसके उपर आपको question आ सकता है, और वो question क्या आएगा, okay, कौनसी ऐसी केसे से, जहाँ tax invoice नहीं भी दिया, तो भी चलेगा, very very important, exam में इसके उपर question आएगा, एक बार फिर से, कौनसी ऐसी केसे से, जहाँ tax invoice नहीं भी दिया, तो भी चलेगा, okay, तो issue of tax invoice, अगर आपका per transaction, I repeat, आपका per transaction value, less than 200 होगा, अगर आपका per transaction value, less than 200 होगा, और supply B2B होगा, supply B2B होगा, तो वो केस में invoice तो देना पड़ेगा, मतलब B2B के केस में invoice देना पड़ेगा, तो वो जो पेन 50 रुपे का होगा, लेकिन मैंने का नहीं भाई, मुझे company के नाम पे बिल चाहिए, तो वो 50 रुपे का क्यों ना पेन होगा, वो company के नाम पे बिल होगा, तो उसे मुझे GST देना पड़ेगा, okay, transaction less than 200 होगा, लेकिन, okay, यहाँ पे B2C होगा, B2C होगा, तो वो केस में यह देखो, multiplex होगा, तो multiplex में tax invoice देना पड़ेगा, और आपका tax invoice टिकिट ही माना जाएगा, अगर multiplex screen होगी तो, okay, अगर recipient tax invoice मांगता है, B2C के के केस में, तो वो केस में देना पड़ेगा, बस एक ही ऐसी केस है, एक ही ऐसी केस है, यहाँ पे कि, अगर, अगर, यहाँ, यहनि अगर आप यह लिखो के देखो, अगर invoice value less than 200 है, और आप यह supply कर रहे हों, तो आपने tax invoice नहीं भी दिया, तो भी चलेगा, tax invoice नहीं भी दिया, चलेगा, पर इसके तीन exceptions है, एक्सेप्शन तीन, पहला, अगर B2B transaction होगा, तो देना पड़ेगा, multiplex होगा, तो देना पड़ेगा, recipient tax invoice चाहता होगा, तो देना पड़ेगा, इवन इन केस आप B2C transaction, तो आप पहली लाइन लिखो कि, value less than 200 होगा, तो invoice देने की ज़रूरत नहीं है, tax invoice देने की ज़रूरत नहीं है, लेकिन तीन exceptions है, उसके बाद में, अगर आपने tax invoice नहीं दिया होगा, क्योंकि transaction छोटे-चोटे, बच्चा चॉकलेट मांगने आ गया, बच्चा स्टेशन भी मांगने आ गया, B2C transaction है, B2C और उसमें आपने tax invoice नहीं दिये, तो at the end of the day, आपको एक complete invoice, आपको एक complete invoice बना के रखना पड़ेगा, for the purpose of audit, समझ लो मैंने सुबह 20 रुपे की चोटेट बेची, stationary shop है, फिर एक pencil बेची, 5 रुपे की, फिर मैंने एक customer आया, B2C मैंने 10 रुपे का और कोई बेचा, ऐसे सारे transaction की total का, एक consolidated invoice आपको बना के रखना पड़ेगा, तो ये important provision है, अगर value 200, अगर value 200 है उससे जाता है, तो फिर तो आपको B2B हो, या B2C हो, आपको invoice बनाना पड़ेगा, तो इस तरह से हमने tax invoice के concept देखे, और कि goods के case में, service के case में 200 रुपे से कम होगा, तो वो भी देख लिए, चलो आजाएए, manner of issuing tax invoice, आप tax invoice कैसे दोगे, तो आप tax invoice जो दोगे, ये triplicate copy में दोगे, generally supply of goods होगा, सुनिए, supply of goods होगा, तो आप tax invoice की तीन copy बनाओगे, service होगा, तो आप tax invoice की दो copy बनाओगे, और tax invoice की सारी details, GSTR1 में, GSTR1 में देना पड़ेगा, लेकिन कुछ case में e-invoice, कुछ case में, e-invoice आपको बनाना पड़ेगा, और उसमें invoice reference नंबर देना पड़ेगा, अगर आप e-invoice बनाते हो, तो फिर ये copies की जरुबत नहीं है, e-invoice concept क्या है, थोड़ा मैं आपको ये समझा दू, हाँ, e-invoice concept क्या है, थोड़ा मैं आपको ये procedure से समझा देता हो, ok, e-invoice जो है है, अब आपके, आपका, आप खुद नहीं बनाओगे, example की तौर पे ये procedure दिये, easily समझने के लिए, supplier है और recipient है, और आप e-invoice के notified category में आते हो, सुनो, e-invoice के notified category में आते हो, ठीक है, sorry बेटा, तो ऐसे case में, ok, आपको, e-invoice के registration portal पे जाके, क्योंकि ऐसे e-invoice के registration portal बना के रखे है, जिसको IRP कहते है, यहाँ पे schema आता है, ok, तो आपको सारी details, including transport details भी दे दो, आपको यहाँ पे, वो schema में, ok, आपको complete करनी पड़ेगी, वो, आपको Excel अप्लोड करनी पड़ेगी, schema में complete करनी पड़ेगी, ok, और वो सारी details complete करने के बाद, ok, यहाँ पे, आपका, invoice validation होगा, QR code होगा, IRN, invoice reference number, ok, जो 64 character का होगा, और QR code, ok, वो generate होगा, वो generate होने के बाद, आपको invoice की PDF copy आजाएगी, मतलब आप, आप invoice नहीं बना रहे हो, आप invoice portal पे जाके invoice बना रहे हो, और वो जो invoice की PDF copy आगई, वो आपने recipient को issue किया, तो भी चलेगा, इसका फाइदा क्या होगा, अगर आप invoice बना रहे हो, यह नीचे वाले page पे दिख जाएगा, आपको, नीचे वाले page पे लिया है, अगर आप invoice बना रहे हो, ok, जो compulsory है notified cases में, sir, invoice कब compulsory है, आगे हम देखेंगे, तो अगर आप invoice बना रहे हो, तो यह situation में, यहाँ पे, ok, आपने जो भी information दी, उस information के base पे, आपका GSTN portal, GSTN portal अलग है, invoice का portal अलग है, e-way bill का portal अलग है, यह तीन portal अलग है, invoice, ok, IRP पे आपने generate किया, पर यह जो IRP portal है, यह data जो उसने capture किया, वो GSTN portal पे भेज़ देगा, वो e-way bill portal पे भेज़ देगा, GSTN portal पे जैसी भेज़ देगा, आपका GSTR1 आपको अलग से बनाने की जरुवत नहीं है, वो auto update हो जाएगा, ok, यह अच्छी बात है, और e-way bill की भी information जो है, वो auto update हो जाएगी, तो यह e-way के फाइदे भी है, चलिए, दोस्तों, अब आते है, e-way concept है, e-way का meaning जो है, आपको दो line में simple में में लिखना है, invoicing essentially involved, reporting details of specified GST document, to a government, notified portal, and obtaining a reference number, तो यहाँ पे धहाँ से सुनिएगा, e-way जो है, यह e-way यहाँ पे, government portal से आपको और वो government portal होता है, आपका IRP portal, और यह जो government portal होता है, इसको IRP portal कहते है, और इस IRP portal से, आपको अपना e-way करवा के लेना है, next, इस बार जो amendment हुई है, आपके time के लिए, तो e-way की limit जो है, इन्होंने change की है, पहले e-way की limit originally 20 था, okay, मतलब, यहाँ पे एक साल पहले फिर दस हुआ, और आपको भी applicable है, यहाँ पे 5 करोर्स का limit, मतलब, अगर आपका aggregate turnor, जहां से सुनिएगा, अगर आपका aggregate turnor, since 17-18, यहने, अगर 2017-18 से, कभी भी, सुनिएगा, 2017-18 से, कभी भी आपका aggregate turnor, 5 करोर्स, अगर 2017-18 से, कभी भी आपका turnor, 5 करोर्स से, ज़्यादा हो गया होगा, तो वो case में, आपको current financial year में, invoice बनाना पड़ेगा, जहां से सुनिएगा, आपको सी present year नहीं लेना है, 2017 से लेके, तो जब तक आपका current financial year नहीं आता है, तब तक कोई भी financial year में, आपने 5 करोर्स क्रॉस कर दिया होगा, तो आपका जो invoice limit, आपको invoicing concept applicable हो जाएगा, most important point, अगर आप अभी chart में, या मेरे explanation में, या कहीं notes में, या आपके पुराने notes में, 20 करोर्स या 10 करोर्स सुनते हो, तो ignore कर देना, और applicable limit जो है, वो आपके लिए, कितनी रहेगी बेटा, 5 करोर्स applicable होगी, तो चलो, और इसको notified person माना जाएगा, यहने जिन्हों यह limit क्रॉस कर दी, उनको notified person यह माना जाएगा, ठीक है, उसके बेटा, बाद में, यहाँ पे, invoice पे आपको 64 character का, कि IRN जनरेट करना पड़ेगा, इन्वाइस, विदाउट IRN, और आपने वो लिमिट जो क्रॉस कर दी, और वो क्रॉस करने के बाग, मतलब देखो, प्रिविएस यहर नी देखना है, अगर जैसा अब ही आपका यहर है समय लो, example लो कि आपका current year है 23-24, तो 23-24 में अगर invoice जरूरी है क्या, तो आपको क्या देखना है, आपको यह देखना है कि, मैंने 17-18 में, 18-19 में, 19-20, 20-21, 21-22, 22-23, कोई भी financial year में, अगर मैंने 20, यहाँ पर यह जो लिमिट है, जो नौटिफाइड लिमिट है, और यह नौटिफाइड लिमिट मैंने cross कर दी होगी, किसी भी year में, और पिछले 5-6 साल में, तो मुझे invoice यह साल compulsory हो जाएगा, और मुझे IRN जनरेट करना पड़ेगा, और यह जो है लिमिट अब अपडेट कर दो, क्योंकि आपके अटेम को यह लिमिट अपलीकेबल है, अगर पुरानी लिमिट होगी, तो scratch कर देना, और आपके अटेम को अब यह नई लिमिट अपलीकेबल है, और यह लिमिट आप अपडेट कर दीजिएगा, देख रहे हो कितने लिमिट है, यह और नउ, चलिए, उसके बाद में यहाँ पर, ओके, नेक्स में कहोगा, डॉक्यमेंट कवर्ड इन इन वाइस, मतलब आपको इन वाइस पोटल पे क्या, आप इन वाइस अपडेट कर सकते हो, क्रेडिट नोट, डेविट नोट भी आपको अपडेट करना पड़ेगा, अगर आपका अग्रिगेट टनोर नोटिफाइड लिमिट से जादा है, इन वाइस आपको स्री B2B के केस में बनाने पड़ते हैं, इन वाइस आपको स्री B2B के केस में बनाने पड़ते हैं, B2C ट्रांजेक्शन में इन वाइस बनाने की जरुवात नहीं हैं, या आप फॉर एक्सपोर्ट होगा, फॉर दे परपस आप एक्सपोर्ट रिजिस्टर परसन होगा, एक्सपोर्ट भी होगा तो आपको इन वाइस बनाने पड़ेंगे, ओके B2B और एक्सपोर्ट, नॉके नॉन रिकॉर्मेंट रिजिस्टे नहीं हैं, बाइस जरुआ हैं अगर ISD, इन वाइस इस्टी के केस में आपको इन वाइस बनाने पड़त नहीं हैं, पर export के case में आपको बनाना पड़ेगा, उसके बाद में e invoice in case of reverse charge, ध्यान से सुनिएगा, reverse charge के case में, अगर 9.4 का reverse charge है, तो 9.3 का reverse charge है, वाट्यूरीट में भी, आपको reverse charge में, अगर, देखो, reverse charge में recipient को invoice बनाने पड़ते हैं, कुछ case में, recipient self-invoicing system होता है, तो reverse charge में e invoice बनेगा, लेकिन import of service, import of service होगी तो नहीं, बाकी सारे reverse charge में आपका e invoice बनेगा, उसके बाद में exemption from e invoice, e invoice किसको किसको लागू नहीं होगा, यह भी important पढ़के जाना, यह भी important पढ़के जाना, तो e invoice कब-कब लागू होगा, तो e invoice, government department, local authority, special economic, sorry, okay, sorry, इन लोगों को exemption है from e invoice, को government department, local authority, यह invoice नहीं बनाएगा, special economic zone, insurance company, banking company, FI, NBFC, यह invoice नहीं बनाएगे, okay, GTA e invoice नहीं बनाएगा, okay, उसके बाद में, passenger transport service में, buses वगरे, जो ticket होगे, वो e invoice नहीं बनाएगे, और cinematographic film में, जो आपको ticket मिलती है, वो e invoice नहीं बनाएगे, इनको e invoice लागू नहीं होगा, बस बेटा, इतना अच्छे से पढ़के जाना, e invoice का, मैंने सब कुछ इसमें cover कर लिया है, इसके बाहर आपको question नहीं आएगा, then, okay, अब आते invoice, मैं पूरा invoice के बार में पढ़ा रहा हूँ, invoice normal, 200 रुपे का, उसके बाद में copies, उसके बाद में e invoice concept, okay, हाँ, और एक बात के दो, e invoice अगर आप generate कर रहे हो, portal के थूँ, तो आपको triplicate या duplicate copy नहीं बनानी पड़ेगी, okay, अब revise invoice, okay, revise tax invoice क्या है, revise tax invoice में आपका बता दू, कि if you label for registration, मतलब समझे लो, आज आपका aggregate turn और जो है, आपने interstate, outwards apply कर दिया, आपने यहाँ पे CTP, NITP, या river charge, whatever it में भी, तो आपने, okay, mandatory registration में आगए, तो वो case में, okay, आज अगर आप liable होते हो, तो law क्या कहता है, law यह कहता है, कि 30 दिन में आपने apply कर देना चाहिए, और जब आप apply करोगी, उसके बाद RC आएगी, तो देखो, आज मैं liable हो गया, मतलब आज से मेरे को GST liability आजाएगी, मतलब क्या, मतलब आज से मुझे customer को GST pass on करना पड़ेगा, लेकिन मैं apply करूगा, apply करने के बाद RC आएगी, तो RC आने के बाद ही मैं invoice दे सकता हो, तो ऐसे situation में, जिस दिन मैं liable हुआ, जिस दिन मैं liable हुआ, वहाँ से जब तक मेरी RC नहीं आती है, तो वो period में, मैं tax invoice दे नहीं सकता, क्यों नहीं दे सकता tax invoice, क्यों क्यों कि वो period में मेरे पास GST नहीं है, मेरे GST number नहीं है, तो वो period में, ध्यान से सुनिएगा, ध्यान सुनिएगा, वो period में मैं अपने normal जो invoice वो दे सकता हूँ, लेकिन जैसे ही मेरी RC आ गई, जैसे ही मेरी RC आ गई, तो इस period के B2B invoices, I repeat, B2B invoices, each invoice मुझे, okay, RC आने के बाद, उसके आगे एक मैने में, ये पुराने invoice, जब से मैं liable हुआ, जब से मैं liable हुआ, ये पुराने invoice जो है, आपको, okay, revise करके देने पढ़ेंगे, जब भी revise concept, revise invoice का short note पूछा, तो ये simply मत लिखना, कि just invoice, revise कर दिया, तो उसे revise invoice बलेंगे, okay, उसे, revise invoice बलेंगे, ऐसा नहीं है, revise invoice मतलब क्या, कि जिस दिन RC आई, तो ये, जब मैं liable हुआ, वहाँ से RC तक के invoice मुझे, आगे के एक मैने में, आगे के एक मैने में, ये सारे invoice customer को, यहाँ पे revise करके देने पढ़ेंगे, तो देखें, वो क्या कहते है, revise from effective date of registration till the date of issuance of RC, within one month from the date of issuance of RC, consolidated revised tax invoice, register person में issue consolidated revised tax, revised tax invoice in respect of all taxable supply, made to a recipient, who is not registered, who is not registered, मतलब क्या कि जो B2C transaction है, B2C transaction के case में, वो consolidated invoice issue कर सकता है, और in case of interest rate supply, where value of supply does not exceed 2,50,000 to an unregistered person, तो चार्ट में इसको अच्छे समझते है, revise, चार्ट में अच्छे समझते है, revise tax invoice, अगर transaction B2B है, वो intra हो या inter हो, come on, अगर transaction B2B है, और वो intra हो या inter हो, और के आपको हर invoice, जो वो period का है, जब से आप liable थे, till the RC, हर invoice आपको revise करके देना है, इस invoice revise करके देना है, B2C होगा, तो B2C होगा, अगर आपने unregistered को दिया होगा, intra state होगा, तो हर invoice revise करने की जरुबत नहीं है, उस period में आपने जितने भी, okay, sale किया होगा, कब से, जब आप liable होए, till GST, उस period का consolidated invoice भी बनाया है, तो भी चलेगा, okay, मतलब सारे transaction का, समझे लो, okay, 12% rate वाला, जितने भी goods बेचे उसका एक invoice, उसके बाद में, okay, 5% वाला, जितने भी goods बेचे उसके invoice, तो आपने consolidated revised invoice बनाया है, तो भी चलेगा, ठीक है, लेकिन, अगर आपने B2C transaction किया होगा, तो वो case में interstate किया होगा, तो supply up to 2.5 lakhs होगा interstate में, तो वो case में consolidated tax invoice चलते हैं, लेकिन आपकी supply की value, अगर 2.5 lakhs से ज़्यादा होगी, कोई particular state में, okay, कोई particular state में, जैसे मैंने गुजरात में ब के ज़्यादा है, तो फिर मुझे each invoice revise करना पड़ेगा, क्योंकि उस invoice की value, 2.5 lakhs से ज़्यादा है, okay, RC मतलब registration certificate ना लाइक हो, okay, revision कर रहे हो आप, वो भी rapid revision कर रहे हो, okay, next बेटा, bill of supply, यह आपने देख लिया revise invoice, exam के लिए important, इस पे exam में question आ सकता है, revise invoice पे, okay, बेटा, registration, invoice or return, यह chapter के marks मत छोड़ना, बहुत easy chapter है, और अभी आप मेरे साथ revise कर रहे हो, अच्छे समझ में आ रहा है, मुझे बताईए, अच्छे समझ में आ रहा है, yes or no, बोलो, अच्छे समझ में आ रहा है, yes or no, सभी मेरे साथ invoice हो जाए, okay, yes sir, बहुत अच्छे समझ में आ रहा ह attendance लगाओ, जो भी connected है, like करके, very good, अब bill of supply, यह भी important, bill of supply कब देना पड़ता है, यह भी important, ठीक है, एक होता है tax invoice, और एक होता है bill of supply, bill of supply आपको तीन cases में देना है, okay, अगर आपका supply exempt है, exempt includes neil rate, अगर आपका supply exempt है, यह निल rate है, goods or service का, तो वहाँ bill of supply देना है, अगर आप composition scheme में है, अगर आप composition scheme में है, तो वहाँ आपको bill of supply देना है, ख्याल रहे, ऐसा supply जिसमें GST नहीं लगाना है, exempt यजै常 sent, या composition scheme, तो वह bill of supply देना है, अब क्या student या mistake क्या करता है, student य सोचते हैं, composition scheme में bill of supply आता है, नहीं भाई, नहीं, composition scheme में नहीं, bill of supply, आपका अगर exam supply भी होगा, तो भी आपको bill of supply देना है, उसके बाद में export invoice, उसके बारे में भी देख लेते हैं, अगर आप export करते हो, तो export के case में आपको दो चीजे लिखनी पड़ती है, और वो कौन सी दो चीजे लिखनी पड़ती है, supply mean for export, supply to SCZ, supply to SCZ developer, या authorized operation, मतलब आपको आपको ऐसा invoice पर लिखना पड़ता है, कि ये supply export के लिए, या SCZ के लिए, SCZ developer के लिए, on payment of integrated tax, आप उसके पर IGST दे रहे हो, या फिर ये जो supply करे हो, under bond, आपको तो आपको under bond या later of undertaking देना पड़ता है, अगर यहाँ पर CA final के student देख रहे होगे, तो ये with payment of IGST और with bond, ये अपने बहुत detail में देखा था, under IGST act, okay, inter में IGST act नहीं है, पर final level पर IGST act जो है, okay, उसमें अपने यहाँ पर बहुत detail में देखा है इस बाग को, yes or no, clear, okay, उसके बाद में कुछ additional detail, आपको export invoice में देनी पड़ती है, जैसे name and address of recipient क्योंकि वो other country का है, address of delivery, name of country, कौन से country में जा रहा है, वो आपको यहाँ पर details देनी पड़ती है, अब last वाला part भी MCQ question में आ सकता है, और last वाला part के MCQ question में आएगा, कि अगर बंदा taxable और exam दोनों supply कर रहा है, जैसे मेरी किराना shop है, किराना shop में आपने 50 items लिए मेरे से, य क्योंकि exam को bill of supply देना पड़ता है, और taxable को tax invoice देना पड़ता है, तो क्या में अलग-अलग बनाओ, नहीं, आप combined bill बना सकते हो, और पर उसका नाम होगा, title होगा invoice come bill of supply, यानि आप उपर title देदो invoice come bill of supply, जिसमें, okay, exam item और taxable item दोनों के एक ही bill में दिया तो भी चलेगा, ल invoice related सारे consent एक ही page में, normally invoice कैसे देना चीए, 200 का invoice कैसा होना चीए, invoice कैसे होना चीए, revise invoice कैसे होना चीए, bill of supply कैसे होना चीए, export invoice कैसे होना चीए, combine exam taxable होगा तो आपका invoice कैसे होना चीए, और क्या चाहिए, यार मैंने सब तो cover कर लिया हो पे, देखो फटा फटी हो यापे, HSN एक code होता है, जो goods को दिया जाता है, HSN code, तो यहाँ पर, अब यह देख लो, HSN code आपको अपने invoice में कब देना पड़ता है, important, इसके उपर MCQ question आ सकता है, HSN code आपको invoice में कब देना पड़ता है, ठीक है, यह देखो, अगर आपका supply B2C होगा और B2B होगा, तो अगर आपका supply B2B होगा, तो आपको mandatory to mention HSN invoice, invoice में HSN देना ही पड़ेगा, अब mandatory होगा है, अगर transaction B2B होगा, तो आपको HSN देना ही पड़ेगा, अब इसमें भी क्या है, if aggregate turnor और preceding financial year up to 5 UCR होगा, तो 4 digit का HSN देना है, और अगर aggregate turnor आपका preceding financial year में more than 5 UCR होगा, तो आपको 6 digit का HSN देना है, 6 digit का HSN देना है, clear, yes or no, पहली बात तो, अगर transaction B2B होगा, तो आपको HSN अब invoice में mention करना ही पड़ेगा, वो product code होता है, बस 4 digit का देना है, या 6 digit का देना है, तो यहाँ आपको, आपका aggregate turnor preceding financial year में क्या है, उसके base पर, transaction B2C होगा, if aggregate turnor of supply in preceding financial year is up to 5 CR, तो HSN देने की जरुवत नहीं है, पर more than 5 CR होगा, पिछले साल में आपका aggregate turnor, तो आपको, okay, एक minute, यहाँ गरबड होगी बाटा, यहाँ पे need to mention HSN of 6 digit, यहाँ ऐसा चियो, नो नहीं चिये, if aggregate turnor of preceding financial year is more than 5 CR, need to mention HSN of 6 digit, ठीक है, 6 digit का हुआ, गलती से नो आया है, वो scratch कर देना, okay, तो यह case में हमने HSN देखा, चल, voucher, voucher में आ जाते हैं, यहाँ पे vouchers में आ जाते हैं, अब देखो, हमारे invoice के related, सारी चीज़े हो गिया, यह पूरा invoice था, tax invoice, अलग-अलग type के invoice, invoice कैसे generate होगा, invoice में HSN कैसे होगा, invoice में QR code कर देखा, यह सब कुछ हमने देख लिया, ठीक है, यह सब कुछ हमने देखा, आपके चार्ड में 50 होगा, तो 20 कर देना, अब भी बार-बार मत पूछ हो याँ, आपके चार्ड में 50 होगा, तो यह 20 CR कर देना, यह invoice अब 50 पे नहीं, 20 पे हो गया, आपके attempt के लिए, ठीक है, तो 50 होगा, तो 20 कर देना इसको, ठीक है, चलिए, अब आते हैं बेटा, voucher spam, voucher भी एक formality है, जो GST में दी गही है, तीन टाइप के आपके voucher होते हैं, तीनों भी बहुत important है, question आ सकता है, तीनों भी बहुत important है, question आ सकता है, पहला लेता हो आपका receive voucher, receive voucher मतलब advance, देखें, जब आपको advance मिलता है, तो वो supply माना जाता है, और time of supply के हिसाब से, अगर आपको advance goods का मिलता है, तो GST देने की जरुवत नहीं है, क्योंकि notification 66 by 2017 आ जाता है, और notification 66 by 2017 कहता है, कि अगर supply of goods है, तो advance पे GST नहीं देना पड़ेगा, invoice पे ही देना पड़ेगा, या last date of invoice पे ही देना पड़ेगा, इवन्दो advance पे GST नहीं होगा, लेकिन आपको goods का advance मिले, या service का advance मिले, आपको उसका एक covering document देना पड़ता है, as per GST law, और वो covering document आपको देना पड़ता है, क्या बेटा, तो वो है receive voucher, दूसरी बात service है, तो service पे तो advance पे भी GST आता है, तो उसका covering voucher होना ही ज़रूरी है, तो in simple word, goods हो या service हो, आपको receive voucher देने पड़ेंगे, और advance, यह specially जब advance मिलता है, और के वो advance के case में देने पड़ते है, now, very very important, इसके ओपर again MCQ question आ सकता है, क्या, अगर जब आपको advance मिल रहा है, और rate of tax, nature of supply is not determinable, समझ लो किसी के आप chaundi है, और मेरी किराना शॉप है, उसने मेरे पासा है कि सर हमारे हां बढ़ कीवेंट है शादी है आप के पांच लाक का माल खरीदना है, मैंने का अच्छी बात है, पांच लाक का माल भरीदने वाला है, उसने का कि यार मेरे हाँ से 2-3 बंदे आएंगे उनको रोकना मत वो जो भी जरुबत होगी वो दे देना उनको ओके यह 5 लाग रुपे का माल और उसने मेरे को 3 लाग रुपे का एडवांस दे दिया अब वो 3 लेकिन वो जो है मेरे हाँ से कोई 1-2 एटम नहीं ले जाने वाल सर्वीस है और के प्लस मैं शादी के लिए यूटेंसिल्स भी और अलग-अलग एक्विक्मेंट रेंड पे देता हो तो अब क्या हुआ कि अब मैं कैटरिंग भी देता हो यूटेंसिल भी रेंड पे देता हो डेकोरेशन सर्वीस भी देता हो तो उसने मेरे 5 लाग रुपे 5,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000 तो इसलिए में खुट्स का एक्जांपल लेकर कोई फायदा भी नहीं है, मैं एक्जांपल जो लोगा तो बेटा यहां पर सर्वीस कही लोगा, तो अब ऐसे सिचुएशन में यहां पर सर्वीस जो एमसर्वीस क्या है, तो law क्या कहता है, जब आपको कुछ नहीं पता, तो हम आएंगे, वो कहता है कि अगर rate नहीं पता, advance बिला और कौन सा rate लगाना नहीं पता, तो आप flat 18% से advance पर tax लगा दो, flat 18% से बात कतम, और आपको nature नहीं पता, तो सबको interest rate बोल दो, सबको interest rate बोल दो, इसमें undue hardship होती है, कैसे होती है मैं उसके लिए discuss नहीं करूँगा, बस आप दो line याद रखना, जब भी advance मिल रहा है, rate नहीं पता, तो flat 18% से लगा दो, और अगर nature नहीं पता, तो आप interest rate उसको treat कर दो, that's all, that's all, यह था regarding to receive voucher, second आपको सवाल आता है refund voucher, य very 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 important for exam, भई पहले में diagram में समझा देता हूँ, okay पहले में diagram में समझा देता हूँ, कि supplier है और recipient है, supplier को advance मिला, step number one, उसको advance मिला, okay advance का उसने receive voucher दिया, step number two, लेकिन, advance मिला receive voucher भी दिया, लेकिन, भई, okay मेरी batch है, मैंने batch announce किया, मुझे एक लाक रुपे फीज, advance में मिल गई, plus GST, एक लाक अठरा जार रुपे मिल गया, अब service है, और service है, advance मिला है मुझे, तो ये advance का, मुझे tax government को देना पड़ता है, ये advance का tax मुझे government को देना पड़ता है, ठीक है, पर ना मैंने supply किया, ना मैंने invoice दिया, मतलब मेरा batch cancel हो गया, supply भी नहीं किया, invoice भी नहीं दिया, सि मेरा contract cancel हो जाता है, तो government कहती है कि supplier जब पैसा student को वापस करेगा, तो उसका एक refund voucher बनाएगा, और refund voucher में जो उसने fees ली, एक लाक अठरा जार रुपे, वो पूरा refund करके उसका voucher बनाएगा, इसका फाइदा क्या, इसका फाइदा है कि refund voucher जो month में आपने बनाया, वो month में जो already advance पे GST दिया होगा, वो GST का आपको adjustment मिल जाता है in the month of refund voucher, मतलब refund voucher के case में, sorry, adjustment मतलब आपको refund voucher का उतना credit आपको refund दे दिया जाता है, GST का credit भी नहीं, सीधा सीधा आपको refund दे दिया जाता है, refund voucher का आपको government refund दे देती है क्योंकि आपने advance पे GST दिया हुआ है, एक plan cancel हो गया, और invoice भी यहाँ पे नहीं दिया गया, तो उसका refund voucher बनेगा, और refund voucher दे के मैं government से उसका refund ले लोगा, refund ले लोगा, तो देखो, यहाँ पे, okay, step देखना, when receipt of advance payment receipt, जिसका receive voucher दे दिया गया है, और मैंने दोनों event, supply भी नहीं किया, and, and, मैंने उसका invoice भी नहीं दि इसमें clarification है, जो मैंने चार्ट form में ले लिया है, when to issue refund voucher, refund voucher कब देना चाहिए, पहला, supply is made, but no invoice is given, but supply कर दिया है, supply कर दिया है, तो यह case में refund voucher नहीं जाएगा, और वो case में GST आएगा, जब दोनों चीज़े नहीं होगी, दोनों नहीं होगी, मतलब supply भी नहीं किया, और invoice भी नहीं दिया, तो फिर refund voucher आता है, पर आपने supply कर दिया, और invoice नहीं भी दिया होगा, पर supply कर दिया, तो refund voucher नहीं जाएगा, मतलब आपको कोई benefit मिलने वाला नहीं है, invoice is made, but no supplies done, invoice दे दिया, तो refund voucher भी नहीं जाएगा, यह case में आप आगे credit note concept में पढ़ा होगा, credit note issue कर स पर refund voucher नहीं दे सकते हो, अगर invoice दे दिया, और supply नहीं किया, तो refund voucher नहीं जाएगा, उसकी credit note जा सकती है, third, supply is not made, and also invoice is not issued, दोनों condition, supply भी नहीं किया, और invoice भी नहीं दिया, तो फिर वो refund voucher दोगे, और आपने जो advance पे GST दिया है, और कि आपने जो advance पे GST दिया है, उसका आपको refund government दे देगी, और कि ये बहुत अच्छा analysis है, कि refund voucher कब जाएगा, ये समझाया नहीं समझाया, बताईए बेटा, बोलो फटाफट, समझाया नहीं समझाया, मतलब दोनों event होना जरूरी है, refund voucher के लिए, आपने supply भी नहीं किया, और tax invoice भी नहीं दिया, समझाया नहीं समझाया, फटाफट बताओ, समझाया नहीं समझाया, फटाफट बताओ, अब आजाईए आप तिसरे payment voucher, payment चालान का हो या payment voucher का हो, देखो, अब थोड़ा concept को याद रखना है, supplier है और recipient है, और आपका supply रिवर चार्ज में है, आपका supply रिवर चार्ज में है, RCM में है, आपका supply रिवर चार्ज में है, तो ऐसे case में, recipient को tax देना है, अब law क्या कहता है, अब law यह कहता है, यहाँ, द्यान से सुनो, अगर supplier registered होगा, दो option है यहाँ पर है, ठीक है, अगर supplier registered है, और supplier unregistered है, इवंदो supplier registered होगा, लेकिन अगर आपका supply रिवर चार्ज में, फिर वो GTA सर्वीस हो, sponsorship सर्वीस हो, legal सर्वीस हो, वो body corporate, government, what is it में भी, अगर supplier registered होगा, और supplier रिवर चार्ज में notified है, तो उसका tax तो recipient ही देगा, no doubt, recipient ही देगा, लेकिन registered होगा, तो वो case में supplier tax invoice बनाएगा, okay, tax invoice supplier बनाएगा, वो अपने tax invoice में RCM में right tick करेगा, अगर supplier registered है, तो tax invoice supplier बनाएगा, RCM पे tick करेगा, GST calculate करेगा, पर वो government को GST नहीं देगा, वो tax invoice बनाएगा, RCM पे tick करेगा, GST calculate करेगा, और वो उसके invoice पे recipient government को पे करेगा, recipient government को पे करेगा, और जब recipient government को पे करेगा, okay, तो government को 12,000 रुपे GST देगा, और supplier को 1,00,00,000 रुपे, समझे लो value एक लाग रुपे है, okay, value invoice की 1,00,000 रुपे है, और GST 12,000 रुपे है, लेकिन उसका 12,000 रुपए GST ये देगा और रिसीपियंट सुनना यहाँ पर रिसीपियंट जब उसको एक लाग की वैल्यू देगा किसको सप्लायर को क्योंकि 12,000 गौवर्मेंट को दे दिये और एक लाग उसको देना पड़ेगा तो जब वो एक लाग की वैल्यू उसको दे अगर सप्लायर रजिस्टर है तो टैक्स इन्वाइस वो बनाएगा हम गौवर्मेंट को पे करेंगे उसको पे करेंगे और उसको पे करते वक्ष पेमेंट वाउचर बनाएगे यह प्रोविजन पेमेंट वाउचर लेकिन अगर सप्लायर अन्रजिस्टर है अगर सप्लायर unregistered है तो वो case में tax invoice वो नहीं बनाएगा हम self invoice बनाएगे हम self tax invoice बनाएगे अगर supplier unregistered है तो recipient self tax invoice बनाएगा उस पे GST देगा self tax invoice बनाएगा यह बनाएगा payment voucher भी बनाएगा at the time of payment I repeat अगर वो unregistered है तो इसको दो formalities है कोंसी दो formality tax invoice भी बनाना पड़ेगा इसे self tax invoice भी कहते है और government को payment भी करना पड़ेगा और supplier को pay करते वर्क उसको payment voucher भी बनाना पड़ेगा I hope you understood I hope you understood अब clear हो गया होगा आपको yes or no yes or no जोर से बलो very good very good में तब तक पानी पे लेता हो बताईए यह वन लाग बेटा वैल्यू है ना सप्लायर ने मुझे बिल दिया वैल्यू है एक लाख जी एस्टी है बारह आजार ठीक है रिवर चार्ज में इसलिए बारह आजार का जी एस्टी मुझे गवर्मेंट को देना है और एक लाख उसको देना है बाई बील एन उसका एक लाख का तो एक लाख जब मैं उसको दूगा तब मुझे एक एक कवरिंग डॉक्यूमेंट बनाना पड़ेगा जिसे पेमेंट वो रिजिस्टर्ड हो या अन्रिजिस्टर्ड हो पेमेंट वाउचर तो आपको बना नहीं पड़ते हैं क्योंकि आप जब पेमेंट करते हो तब रिवर चार्ज के टी ओएस आता है लेकिन अगर वो रिजिस्टर्ड होगा तो फिर रिजिपियंट नहीं बनाएगा सप्लायर बनाएगा और अगर वो अन्रिजिस्टर्ड होगा तो इस ट्रांजिक्शन का टैक्स इन्वाइस रिजिपियंट बनाएगा बस इस से ज़्यादा मैं रिवाइज नहीं कर सकता हो अब आप द्हान से पढ़ो, ओके, जो भी आपको यहाँ पर पढ़ना है अब भाई आप आजाओ credit note और debit note में अब आजाओ credit note और debit note में very very important concept exam में इसके उपर question आने के chances है, ओके credit note क्या होता है, देखिए और यह आप ignore कर देते हो, द्हान से सुनना credit note, debit note यह ancillary document है, जब भी कुछ गलतिया original invoice में हो जाती है तो उस गलती को सुदारने के लिए okay, ऐसा मतलब GST law कहता है okay, GST law यह कहता है, कि अब आपने invoice में कुछ गढ़बढ कर दिया, ऐसा मत करना कि invoice फार दिया, फिर नया invoice दे दिया, यह पुरानी बाते बोल जाओ एक बार आपने invoice generate कर दिया, so कर दिया that's all, वो GSTR 1 में update हो जाएगा, अब उस invoice में आपको अगर यह तीन गलतिया दिखती है, तो वो adjust होगी credit note से, यह adjust होगी debit note से, अब यह ancillary document से ही adjust की जाएगी अब credit note और debit note क्या, अब जेखो one or more tax invoices for taxable value, और tax charge in that tax invoice is fine to exceed in taxable value समझ लो, आप मेरे customer हो, example की तोर पे, example की तोर पे कोई भी एक नाम लेता है, विनायक लेलो विनायक मेरा customer है okay, मैं supplier हो इसको मैंने पिछले 8 मैंने में 10 invoice दिये one or more tax invoice दिये, पर 10 invoice में, एक दिया होगा या एक से ज़्यादा दिया होगा और वो सारे 10 invoice में मैंने एक गलती कर दी, actually इसको जो मैंने supply किया वो 12% GST का था okay, पर मैंने गलती से 18% GST लगा दिया याने, okay, ज़्यादा ज़्यादा tax लगा दिया taxable value या tax charge in that tax invoice, जो मैंने इसको 10 invoice दिये थे, उसमें मैंने tax payable ज़्यादा पता दिया, okay जब मेरे ख्याल में आया कि और ये तो गलती होगी मैंने ज़्यादा tax लगा दिया तो ऐसे situation में okay, मैं इसको एक credit note दोगा, कि ठीक है यार, okay तेरे को मैंने अठा परसेंट का GST लगाया, मैंने अठा लगाया पर कितना लगाना चीए था, बारा लगाना चीए था, यानि ये जो difference है 6% का, तो one or more, सभी tax advice की एक ही credit note बनाऊगा, उस credit note में सारे invoice number दे दूगा, और 6% का जो difference आता है, उसको उतना कि उसके account को credit कर दूँगा, क्योंकि उ मेरा customer था मैंने debit, तो उसके account को credit करके note दे दूँगा, उसको कहते है credit note, इसका मुझे क्या फाइदा होगा, मुझे ये फाइदा होगा, कि अगर मैंने credit note दी होगी, 6% के tax की, तो ये credit note जिस month में दी होगी, उस month की output tax liability मेरी कम हो जाती है, मतलब मैं अपने return में दे सकता हूँ कि मैंने इतने amount की credit note customer को भीजी है, तो customer को अगर मैंने credit note भीजी होगी, तो मुझे उतना tax कम पे करना पड़ता है उस month में, जैसे आपको value of supply में discount याद आ रहा होगा, post supply discount होगा, post supply discount होगा, तो मुझे उसकी credit note भेजनी पड़ती है recipient को उसका ITC reverse करना पड़ता है, अगर लिया होगा तो, और मैंने जो credit note भेजी क्योंकि मैंने value ज़्यादा लगा दी थी, अब कम करना है, तो वो situation में मुझे उसका benefit मिल जाता है तो, दो बाते समझो यहाँ पे, अगर आपने original invoice में value ज़्यादा लगा दी या आपने original invoice में rate ज़्यादा लगा दिये, और उसको कम करने है, और tax adjust करना है, तो पहली situation वो कि आप उसका credit note issue कर सकते हो, और जिस मन्त में credit note issue की, उस मन्त में आप tax के adjustment ले सकते हो पहली case होई, दुसरा आप credit note का विशू कर सकते हो when goods are supplied or return by recipient मतलब goods आपने जो supply किया है वो goods sales return हो गया सुनो, सुनो, sales return हो गया, तो वो case में अगर बेचावा goods वापस आजाता है या service आपने invoice generate कर दिया और invoice generate करने के बाद service provide ही नहीं हुई तो वो case में आप credit note issue कर सकते हो, या goods supplied are found in deficient quantity मतलब आपने invoice 1000 quantity का बनाया पर पहुची 950 quantity 50 quantity पहुची नहीं तो 50 quantity का मैं credit note issue कर दूगा अगर credit note issue कर देता हो तो अतना, ओके यहाँ पे मुझे GST का adjustment मिल जाता है और customer को अतना पैसा कम हो जाता है तो यह 3 cases learn करनी पड़ेगी जहां credit note issue होता है next हम बात करते हैं यहाँ पे time limit, time limit of issue of credit note तो को credit note से यहाँ पे आप अपनी output tax liability कम करते हो I repeat, credit note issue करने से आप अपनी credit note क्यों issue होती है आपको लिखना है तो लिख सकते हो it reduces output tax liability output tax liability क्योंकि आपको adjustment मिलती है आपको output tax liability तो government कहती है जो आप financial year की credit note same financial year में issue करो अगर कही कोई reason से आपने वो financial year में invoice related credit note issue नहीं किया तो आप अगले साल के 30th day of November सुनिएगा credit note का time limit 30th day of November और date of filing annual return whichever is earlier दिखो पहले जो था या September end था लेकिन अब जो date है current date जो है आपको time limit लिखना है यहाँ पे 30th day of November तक अब अगले साल के credit note issue कर सकते हो मतलब बेटा जैसे ITC लेने की time limit वो भी 30th November कर दी गई है credit note जिससे आपका output tax कम होता है तीन cases में आपने taxable value ज़्यादा लगा दी tax rate ज़्यादा लगा दी है sales return होगे goods found in deficient quantity होगा और आपको उसकी credit note बेजनी है और अपनी output tax liability कम करनी है तो वो situation में आपने अगर same financial year में credit note नहीं दी होगी तो आप अगले financial year के 30 November तक भी आप credit note दे सकते हो और date of filing annual return तो यह date यहाँ पे 30th November आपको याद रखना है यहाँ पे next लेते बेटा debit note next लेते debit note debit note कभ इशू की जाती है कि आपने debit note एक ही case में इशू की जाती है और वो है कि आपने value कम लगा दी बाद में पतर चला कि अरे यार मैंने तो इससे warranty charges लिए ही नी मैंने तो packing charges लिए ही नी मैंने कोई extra charges लेने है और जो extra charges मैंने नहीं लिए या फिर आपने tax rate 18% लगाना था लेकिन आपने 20 लगा दिया आपने कम लगा दिया तो customer को मैंने debit किया है कम amount से और मुझे extra debit करना है तो अगर मुझे extra debit करना है तो उसकी जाती है debit note and a taxable value or tax charge in that tax invoice is going to be less मैंने जब invoice दिये तो मैंने value कम बता दियोगी या rate कम बता दियोगे तो फिर उसका debit note जाएगा debit note supplementary invoice है और debit note वो return में बताना पड़ेगा और debit note का time limit नहीं है debit note मैं कभी भी issue कर सकता हूँ 2 साल वाद 3 साल वाद क्योंकि debit note से government को revenue मिलता है क्योंकि मैं कुछ extra value लगा रहा हूँ तो government का GST बढ़ेगा इसलिए government ने debit note को time limit नहीं रखा है लेकिन credit note को time limit रखा है क्योंकि credit note में government को adjustment करनी पड़ती है आपका tax कम करना पड़ता है इसलिए credit note अगर supplier issue कर रहा होगा तो अगले साल के September end सुनना अगले साल के September end या date of filing annual return which is earlier चलिए तो ये देखा हमने debit note, credit note अब कुछ special cases में tax invoice कैसे होने चीए banking insurance company होगी तो banking insurance company NBFC होगा तो आपने invoice में serial number नहीं भी लिखा तो चलेगा banking company के case में और address नहीं भी लिखा तो भी चलेगा बाकी सारी details आपको देरी पड़ेगी और document में भी issued और made available physically और electronically ओके physically और electronically ये वाला point MCQ के लिए पढ़के जाना अगर banking और NBFC होगा तो वो case में a sale supplier में issue consolidated tax invoice or any other document in lieu of by whatever the name called ओके for supply of service में during the month at the end of the month समझ लो banking service होगी तो banking service में जो मैं bank charges लगाता हूँ तो आज मेंने bank charges लगा है कल लगा है परसो लगा है और के अलग-अलग DD के bank charges लगा है चेक के bank charges लगा है तो इसका एक एक invoice ना देते हुए उस customer को month end में पूरा एक साथ invoice दिया तो भी चलेगा MCQ के लिए important है month end में आपने पूरा invoice दिया तो भी चलेगा एक-एक invoice ना देते हुए bank को ये special benefit है passenger transport service होगी तो आपका ticket ही invoice माना जाएगा और उस ticket में serial number और address नहीं भी लिखा तो भी चलेगा cinematographic film होगी तो आपका ticket ही invoice माना जाएगा औके चलिए ऐसी cases है जहाँ rule 55 चलान बनती है एक तो आपने liquid gas supply किया तो rule 55 चलान बनेगी job work के case में चलान बनेगी rule 55 की और transportation of goods for reason than other than supply आपको याद है जहाँ supply नहीं है पर goods मूँ हो रहा है मेरी ब्रांच को जा रहा है मेरी ब्रांच को जा रहा है तो rule 55 चलान बनेगी और such other cases as notified by the government तो इस तरह से और के यहाँ पे अलग-अलग case में आपकी rule 55 चलान बनेगी तो चलिए दोस्तों इस तरह से हमने यहाँ पे यह discussion देखा तो हमारा chapter end होता है और हमारा कौन से chapter end होता है invoice yes or no अच्छे से समझा आपको बोलिये फटाफ़ट फटाफ़ट बोलिये अच्छे समझा अभी भी कुछ student ने attendance नहीं लगाया है सब सब response करो चलो